नमस्कार साथियों। साथियों, जैसा कि आपको पता है कि सुपर टेट में जो संस्कृत विषय है यह दस नंबर का आपसे पूछा जाता है और दस नंबर में एक से दो प्रश्न आपके गद्यांश और पद्यांश जो आपके व्याकरण से संबंधित हो और बाकी प्रश्न आपके व्याकरण से संबंधित होते हैं, एक दो प्रश्न आपके गद्यांश पद्यांश से होते हैं। वहीं पर यदि व्याकरण को शुरू करते हैं पहले हम जान लेते हैं संस्कृत विषय के बारे में, ठीक है। जहाँ पर संस्कृत के कुछ प्रसिद्ध लेखक हैं जिनको हम पढ़ते हैं संस्कृत में, तो आइए आज हम चर्चा करते हैं संस्कृत विषय में। तो साथियों, आपको पता होना चाहिए कि संस्कृत का जो शाब्दिक रूप है वह क्या होता है। संस्कृत की बात करते हैं, संस्कृत किनसे मिलकर बना है? सम उपसर्ग लगा होता है, कृधातु और अक्त प्रत्यय लगा होता है। तो संस्कृत में किससे बना होता है? सम उपसर्ग, क्रिय धातु और अक्त प्रत्यय से लगाकर हमारा जो निर्माण होता है वह संस्कृत का होता है। इसका जो शाब्दिक अर्थ होता है वह क्या होता है? शुद्ध, परिष्कृत या परिमार्जित ज्ञान, ठीक है। अतः जो संस्कृत का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह आपका शुद्ध होता है, परिष्कृत होता है और परिमार्जित होता है। यह संस्कृत भाषा को हम पढ़ रहे हैं तो संस्कृत भाषा का जो अर्थ होता है वह शुद्ध या परिष्कृत भाषा होता है। तो साथियों, जैसा कि आपने पढ़ा है कि व्याकरण, संस्कृत में यदि हम व्याकरण को पढ़ते हैं तो व्याकरण में आपको पता होना चाहिए व्याकरण का जो महत्व होता है वह क्या होता है। जो व्याकरण का जो महत्व उद्देश्य होता है, महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है, वह होता है त्रुटिपूर्ण भाषा में शुद्धता को प्रदान करना है। क्या जो त्रुटिपूर्ण है उस भाषा में क्या शुद्धता को प्रदान करना क्या होता है, इसका जो व्याकरण का एक उद्देश्य होता है। यदि इसकी परिभाषा की बा, बात करते हैं तो व्याक्रियन्ते व्युत्पादन्ते अनेन इति व्याकरणम, व्याक्रियन्ते व्युत्पादन्ते अनेन इति व्याकरणम, ठीक है। तो व्या व्याक्रियन्ते व्युत उत्पन्न, यानी व्युत्पन्न शब्द आया है ना कि जिसकी व्युत्पत्ति हो, जिसकी निष्पत्ति बताई जाए, अर्थात जिसके माध्यम से जब किसी शब्दों की व्युत्पत्ति या निष्पत्ति बताई जाती है तो वही क्या होता है, व्याकरण होता है। व्याकरण में क्या होता है, व्याकरण जिसके माध्यम से शब्दों का या शब्दों की जो व्युत्पत्ति है या निष्पत्ति है वह आपकी बताई जाए, वही आपका क्या है, व्याकरण है। तो व्याकरण को सबसे पहले किसने परिभाषित किया है? यदि हम बात करते हैं जो व्याकरण के जो जिनको हम प्रधान आचार्य कहते हैं, संस्कृत व्याकरण के जो प्रधान आचार्य हैं वह कौन है? महर्षि पाणिनि की बात करते हैं। तो महर्षि पाणिनि का जो जन्म है, आपसे पूछ लिया जाता है कि महर्षि पाणिनि का जन्म कहाँ हुआ था और कब हुआ था। इनका जो जन्म, जन्म है वह पाँच सौ ईसा पूर्व में कहाँ हुआ था? अटल जिले के सालातुर गाँव में हुआ था। सालातुर गाँव में हुआ था। कहाँ? अटल जिले में, जो तत्कालिक जो उत्तर पश्चिम भारत है, यहाँ पर गंधार हुआ करता था, वहाँ पर एक अटल जिले के जो सालातुर गांव है वहाँ पर महर्षि पाणिनि का जन्म हुआ है।
इनके पिता का नाम जो परिण है और माता का नाम दाक्षी है। इनके गुरु का नाम वर्ष या उपवर्ष है। और इनकी जो मुख्य रचना है वह आप सभी को पता है, वह क्या अष्टाध्यायी है। अष्टाध्यायी है वह इनकी मुख्य रचना क्या है साथियों? अष्टाध्यायी है। अष्टाध्यायी इनकी मुख्य रचना है। और इनकी जो प्रसिद्धि है वह किसके कारण है? संस्कृत के व्याकरणाचार्य के रूप में इनकी प्रसिद्धि है। वहीं पर बात करते हैं इनका जो अष्टाध्यायी ग्रंथ के बारे में बात करते हैं तो अष्टाध्यायी जो इनका व्याकरण ग्रंथ है इसको हम एक नाम और दे देते हैं, शब्दानुशासन। इनमें क्या जो शब्दों का जो अनुशासन है, शब्दों के अनुशासन के बारे में बताया गया है। पूरा जो व्याकरण है आपका अष्टाध्यायी व्याकरण जो ग्रंथ है इसको हम शब्दानुशासन भी कहते हैं। और इसमें क्या है, इसमें इसमें क्या है, आठ अध्याय हैं और प्रत्येक अध्याय में चार पाद होते हैं। तो कुल मिलाकर कितने पाद हो गए हैं? जब आठ अध्याय हैं, प्रत्येक अध्याय में चार पाद हैं, तो आठ गुणा चार कितने पाद हो गए हैं? बत्तीस पाद या चरण है जो आपका किसमें, अष्टाध्यायी में। तो अष्टाध्यायी क्या है, जो व्याकरण शास्त्र है वह महर्षि पाणिनि की क्या महत्वपूर्ण जो रचना है, ग्रंथ है इनका, ठीक है। इसमें आठ अध्याय हैं, प्रत्येक अध्याय में चार चार पाद हैं, कुल मिलाकर आपके जो बत्तीस पाद या चरण हो गए हैं। और इसमें कुल कितने, चार हजार सूत्रों का वर्णन किया गया है। और एक चीज आप याद रखिए कि चार हजार में जो तीन हजार नौ सौ छियानवे सूत्रों को इनका क्या मुख्य माना जाता है। कभी-कभी कितना दे देता है, कभी-कभी आपको दे देता है तीन हजार नौ सौ अठहत्तर भी लिखा हुआ मिल जाता है। अष्टाध्यायी का जो प्रथम सूत्र है तो वह जो प्रथम सूत्र है वह आपका क्या है, वृद्धिरादौच, और अंतिम सूत्र आ आ है, ठीक है। तो यदि बात करते हैं हम किसकी, आज अष्टाध्यायी की बात कर रहे हैं, तो अष्टाध्यायी को किसने लिखा है? अष्टाध्यायी को महर्षि पाणिनि ने लिखा है, जिनको हम, जिसको हम क्या अष्टाध्यायी व्याकरण ग्रंथ को शब्दानुशासन भी कहते हैं। इसमें कुल बत्तीस पाद या चरण होते हैं, आठ अध्याय होते हैं, प्रत्येक अध्याय में चार पाद होते हैं या चरण होते हैं। वहीं पर अब बात करते हैं इनकी एक रचना और है साथियों, वह क्या है, पाताल विजय, जिसको हम जामवती जय भी कहते हैं। जामवती जय इनकी एक रचना है जिसको हम क्या कहते हैं, पाताल विजय के भी नाम से जानते हैं। यह किसकी रचना है साथियों? यह आपकी किसकी रचना है? महर्षि पाणिनि की रचना है, ठीक है। वहीं पर एक इनके शिष्य हैं जिनका नाम क्या है, कात्यायन है, मुनि है, या इनको वररुचि भी कहते हैं, ठीक है। कात्यायन मुनि को वररुचि भी कहते हैं। तो महर्षि पाणिनि के ये कौन है, शिष्य हैं, ठीक है। इन्होंने क्या लिखा है, बारह सौ पचास सूत्रों पर क्या लिखा है, वार्तिक लिखा है। कितना, चार हजार वार्तिक लिखा है, इसीलिए इनको क्या वार्तिककार भी कहते हैं। इनकी एक रचना है स्वर्गारोहण भी है। वहीं पर आपने नाम सुना होगा पतंजलि, जिन्होंने रचना की किसके? महाभाष्य की रचना की, जिन्होंने अष्टाध्यायी के जो सूत्र हैं उनका एक विस्तृत जो भाष्य लिखा है, जिस इसीलिए महर्षि पतंजलि को हम क्या कहते हैं? भाष्यकार के नाम से भी जानते हैं। जिन्होंने महाभाष्य में कुल कितने? चौरासी अहनिक होते हैं, यह बताया है। ठीक है, जैसे कि कात्यायन मुनि, जिनको हम वररुचि भी कहते हैं, इन्होंने 1250 सूत्रों पे क्या लिखा है? 4000 वार्तिक लिखा है, इसीलिए इनको क्या वार्तिककार भी कहते हैं। इनकी एक रचना है स्वर्गारोहण भी है। ठीक है, अब बात हम किसकी कर रहे हैं? पतंजलि की कर रहे हैं। तो महर्षि पतंजलि ने एक रचना की है जिसका नाम क्या है? महाभाष्य है, जिसमें इन्होंने बताया है जो अष्टाध्यायी के जो सूत्र हैं उन पर एक विस्तृत भाष्य लिखा है, इसीलिए इनको हम क्या कहते हैं? भाष्यकार के नाम से ही जानते हैं। भाष्यकार के कुल कितने? चौरासी अहनिक होते हैं। तो साथियों अभी तक क्या पढ़ा हमने? अष्टाध्यायी किसकी रचना है? अष्टाध्यायी किसकी रचना है? महर्षि पाणिनि की रचना है, जिनको हम प्रधानाचार्य कहते हैं। किसका? संस्कृत का प्रधानाचार्य कहते हैं, जिनका जन्म अटल जिले के सालातुर गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम परिण है और माता का नाम दक्ष है और गुरु का नाम वर्ष या उपवर्ष है। और जो अष्टाध्यायी व्याकरण ग्रंथ है इनको हम क्या कहते हैं? शब्दानुशासन भी कहते हैं। इसमें आठ अध्याय हैं, प्रत्येक अध्याय में चार पाद हैं, तो टोटल कितने? बत्तीस पाद या चरण हैं, जिसमें तीन हजार नौ सौ छियानवे सूत्रों को मुख्य माना गया है। इनके शिष्य हैं जिनका नाम क्या है? कात्यायन मुनि है, जिनको हम वररुचि भी कहते हैं। ये महर्षि पाणिनि के कौन है? शिष्य हैं। इन्होंने बारह सौ पचास सूत्रों पे क्या लिखा? वार्तिक लिखा। कितना वार्तिक लिखा? चार हजार वार्तिक लिखा, इसीलिए इनको क्या वार्तिककार भी कहते हैं। इनकी एक रचना है क्या? स्वर्गारोहण भी है। और महर्षि पाणिनि की एक रचना है वह क्या है? जाम्बती जय है, जिसको हम पाताल विजय भी कहते हैं। ठीक है, कात्यायन मुनि को क्या कहते हैं? वररुचि के नाम से ही जानते हैं। और इन्होंने चार हजार वार्तिक लिखा है, किस पर? बारह सौ पचास सूत्रों पर, इसीलिए इनको वार्तिककार भी कहते हैं। और पतंजलि की बात करते हैं, महर्षि पतंजलि ने क्या महाभाष्य लिखा है, जिसमें अष्टाध्यायी के सूत्रों पर एक क्या विस्तृत भाष्य लिखा है, इसीलिए इनको भाष्यकार के नाम से ही जानते हैं। महाभाष्य में जो आपके कुल कितने अहनिक हैं? चौरासी अहनिक लिखे हैं। ठीक है, तो ये था हमारा आज का लेक्चर। इसमें एक यहाँ पर मैंने नोट करके लिखा है, कौन? भट्टोजि दीक्षित ने सूत्रों पर क्या लिखा? वृत्ति लिखा, इसीलिए इन्हें वृत्तिकार के नाम से ही जानते हैं। और इनकी प्रसिद्ध रचना क्या है? सिद्धांत कौमुदी है। यदि बात करते हैं त्रिमुनि, आपसे पूछ लिया जाता है त्रिमुनि में कौन कौन आते हैं? महर्षि पाणिनि आते हैं, कात्यायन मुनि आते हैं और पतंजलि आते हैं। ठीक है, और नेक्स्ट लेक्चर में अब हम किसकी बात करेंगे? जो हमारा सबसे पहला नेक्स्ट लेक्चर होगा उसमें हम बात किसके करेंगे? संज्ञा प्रकरण की बात करेंगे, जिसमें हम क्या जो आपके महेश्वर सूत्र हैं उन पर चर्चा करेंगे। तो साथियों यदि आपको यह वीडियो पसंद आए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने फ्रेंड तक शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें। Thank.